हमारा वीडियो यूट्यूब वायरल कर रहा है या नहीं, ये हमें कैसे पता चलेगा? जाहिर सी बात है, आ, हर यूट्यूबर हर यूट्यूबर एवरीडे इतनी मेहनत करके वीडियो बनाता है, अपलोड करता है। हर वीडियो पे मतलब वीडियो बनाने से लेके डिस्क्रिप्शन तक, अपलोडिंग तक, मतलब बहुत मेहनत लगता है, ये आ, हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। और आखिरी में उस वीडियो का होता क्या है भाई, है ना? तो पॉइंट वाली बात है कि आखिर उस वीडियो का हो क्या रहा है, वो वायरल हो भी रहा है या नहीं, लोगों को दिख भी रहा है या नहीं। हमें तो दिखेगा क्योंकि हम तो बार बार सर्च करेंगे अपनी वीडियो को, हमें तो दिखेगा, लेकिन अननोन पर्सन जो है उसको दिख रहा है। पर्टिकुलर जो हम टैग्स वगैरह लगाते हैं वीडियो में, वो टैग्स अगर कोई अननोन पर्सन लगा मतलब सर्च करता है तो उसे दिख भी रहा है या कि नहीं, तो वो कैसे पता चलेगा। और जब वीडियो वायरल ही नहीं होगा तो हमें रेवेन्यू कहाँ से मिलेगा, और जब रेवेन्यू मिलेगा ही नहीं, क्या फ़ायदा वीडियो बनाने का, है ना? क्या फ़ायदा मेहनत करने का जब हमें कुछ बेनिफिट्स ही नहीं होगा, फिर तो हम कोई जॉब कर लें, है ना। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यही चीज़ बताने वाला हूँ कि आपका वीडियो वायरल हो रहा है या नहीं, ये चीज़ आप कैसे पता लगाएंगे। और अगर वायरल नहीं हो रहा है, सर्च में नहीं आ रहा है, तो क्या कारण है, आखिर हम कहाँ गलती करते हैं। क्योंकि देखिए, जितना मेहनत आप वीडियो बनाने में लगाते हैं ना, उतनी मेहनत हमें उसको अपलोड करने में करना पड़ता है, उतनी ही हमें दिमाग लगाना पड़ता है अपलोड करने के टाइम में, ठीक है। अगर वो सब चीज़ें आप अगर सिस्टमेटिकली नहीं करेंगे तो आपका मेहनत का कोई रिज़ल्ट नहीं आएगा, गारंटी है मेरी। लेकिन आज जो मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में, उससे 110% आपको मैं गारंटी देता हूँ कि आपका वीडियो वायरल होगा ही होगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक बने रहिए इस वीडियो के साथ। और अपने चैनल पे जितने भी वीडियोस हैं उसको वायरल करने के लिए रेडी हो जाइए, है ना। तो आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे। सो हेलो गाइस, मैं आपका दोस्त जयकरण ब्लैस से स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल technical jaik में। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन पे। तो यहाँ हम क्या करने वाले हैं, मेरा एक चैनल खुला हुआ है, यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, यूट्यूब स्टूडियो में जाएंगे, ठीक है। तो यूट्यूब स्टूडियो पे क्लिक कर देंगे और हमारे पास यूट्यूब स्टूडियो का जो है पेज मिल जाएगा। तो जब तक ये पेज खुलता है मैं आपको बता दूं कि ये जो वर्क है, आप ज़रूरी नहीं है कि आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप ही होना है, ठीक है। ये चीज़ आप अपने मोबाइल, एंड्रॉयड फ़ोन आप सभी के पास होगा, ठीक है, ऑब्वियसली होगा ही होगा। तो आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में भी ये काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा यूट्यूब स्टूडियो खुल चुका है, ज़्यादा पुराना नहीं है, नया है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंटेंट में जाने वाले हैं। तो कंटेंट्स पे क्लिक करने के बाद हमारे पास वो सारी की सारी कंटेंट्स की लिस्ट आ जाने वाली है, जित जितना हमने अपलोड किया है, ठीक है। सेम प्रोसीजर है आपका मोबाइल के लिए भी।
ठीक है, तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं है, आप इस इस चीज़ से आ, बिल्कुल भी घबराए ना कि ये तो लैपटॉप या कंप्यूटर में किया जा रहा है, आपका मोबाइल में भी हो जाएगा। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ हमारे पास कंटेंट आ चुका है मेरा। तो ये मतलब ज़्यादा पुराना चैनल नहीं है, है ना, और वीडियोस भी ज़्यादा दिन से नहीं डाल रहे हैं हम लोग। तो क्या करते हैं, हम एडिट करते हैं यहाँ पे एक वीडियो को, इसी को ले लेते हैं। ये मैं पहला वीडियो ही ले लेता हूँ। आप एक काम करना, ट्यूब बडी जो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, ये ट्यूब बडी को जो है ना एक्टिवेट कर लेना अपने लैपटॉप में। और अगर मोबाइल है तो मोबाइल में क्या करना है, इसी ट्यूब बडी का एप्लीकेशन आता है, आप इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में क्या करोगे, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। ठीक है, तो ये क्या करेगा, आपको पूरी की पूरी एनालिसिस दिखा देगी वीडियोस की, पूरा इन्फॉर्मेशन दिखाएगा आपको। ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, इसी ट्यूब बडी की मदद से देखेंगे। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इन सभी वीडियो में से ये ये वाली फर्स्ट वीडियो जो है ना, ये फर्स्ट वीडियो को हम क्या करेंगे, इसको एडिट करके दिखाते हैं ताकि मैं और डिटेल में दिखा सकूँ आपको। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एडिट पे कर देंगे क्लिक। एडिट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास इस वीडियो का जो है ना एडिटेबल पेज आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने जो डिस्क्रिप्शन वगैरह डाल रखा है, ये मैं बाद में आपको समझाऊंगा। तो अभी जो मेन मुद्दा है हमारा, वायरल हुआ या नहीं वो चेक करना। तो हम क्या करेंगे, सीधा नीचे आएंगे। ये जो आप देख रहे हैं टैग्स का एरिया, ठीक है, ये टैग्स का एरिया में जितने भी हमने ये टैग्स डाले हैं, यहाँ से हमको वायरल का पता चलता है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं, ये फर्स्ट टैग पे आप देख सकते हैं, बगल में जो ये आपको नंबर दिख रहा है, ये वाली, इस पर भी ये नंबर दिख रहा है। ठीक है, इसका मतलब है कि ये जो टैग है, इस टैग को लेके हमारा वीडियो वायरल होना शुरू हो गया है। ठीक है, ये निशानी होती है वायरल होने का। तो और बाकी का ये जो दिखा रहे हैं आपको ये टैग्स, ठीक है, ये खाली टैग्स, इन खाली टैग्स में जिस पे नंबर नहीं है उस पर मतलब वायरल नहीं हो रहा है। ठीक है, तो जिस टैग पे नंबर आना शुरू हो गया, ये समझ लीजिए कि उस टैग के साथ आपका वीडियो वायरल शुरू वायरल होना शुरू हो चुका है। ओके, जैसे कि ये बाकी सारे देख रहे हैं, किसी पे भी नंबर नहीं आ रहा है। ये सब चार पाँच जो है, है ना, पाँच छः छः ऐसे हैं जिस पे नंबर नहीं आ रहा है। लेकिन आप यहाँ पे ये वाली जो देख रहे हैं ना, technical jaik लिखा हुआ, इस पे अगर नंबर आ रहा है, किसी पे नंबर नहीं आ रहा है लेकिन इस पे नंबर आ रहा है, तो उसका ये मतलब नहीं है कि आपका वीडियो वायरल हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये तो आपका चैनल का नाम होता है। ठीक है, ये हमने अपनी चैनल का नाम डाल रखा है। अगर आपके चैनल के नाम पे टैग आ रहा है, नंबर आ रहा है, तो उसका कोई मतलब नहीं है। वो तो मान लीजिए आप खुद ही सर्च करते हैं उसको, या आपके कोई जान पहचान वाले सर्च करते हैं तो उसका नंबर आता है, तो उसका ये मतलब नहीं है कि आपका वीडियो वायरल हो गया। वायरल तभी होगा ये जो कॉमन टैग्स है ना, कॉमन टैग्स पर अगर नंबर आ रहा है तो आपका वीडियो वायरल हो गया है, इससे पता चलेगा। ठीक है, अब बात करेंगे कि वीडियो को वायरल करने के लिए हमें ऐसा क्या करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कि हम में से बहुत सारे जो नए क्रिएटर्स हैं, मैक्सिमम क्रिएटर्स यही गलती करते हैं, मतलब यही गलती करते हैं कि वीडियो कुछ बनाते हैं, हेडिंग्स कुछ डालते हैं, डिस्क्रिप्शन कुछ डालते हैं, मतलब किसी भी चीज़ का मतलब डिस्क्रिप्शन का, हेडिंग का, वीडियो का, किसी का तालमेल एक से मिलता ही नहीं है। दूसरी चीज़, हम लोग थंबनेल भी बहुत अलग डालते हैं, टैग्स नहीं ठीक से डाल पाते हैं, है ना। तो ये जो हम हेडिंग्स होता है ना, सबसे पहले हेडिंग्स की बात करते हैं, जो वीडियो डिटेल्स का जो सबसे पहले हम हेडिंग्स की बात करें तो हेडिंग्स क्या होता है, बहुत अहम रोल निभाती है एसईओ के लिए। तो हेडिंग्स को हम क्या करेंगे, एनालाइज करते हैं। पहले पहले आप यूट्यूब में एनालाइज कर लीजिए कि आप जो कंटेंट बनाए हैं उसका जो हेडिंग आप डालने वाले हैं वो हेडिंग से रिलेटेड मतलब ये लोग सर्च करता है या नहीं करता है, समझ रहे हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, मान लीजिए जैसे कि how to do SEO आपने एक वीडियो बना लिया, तो इसके लिए पहले आप क्या करो, यूट्यूब में जाओ और वहाँ पे सर्च करो how to do SEO और एंटर करो। उसके बाद जो लिस्ट आता है ना, तो उस लिस्ट के सभी वीडियोस का हेडिंग्स आप पढ़ो कि लोग क्या हेडिंग्स लगा रहे हैं, जो टॉप लेवल के वीडियोस हैं उनकी हेडिंग्स क्या है, और उन्हीं को क्या करो, मर्ज करके आप एक अच्छा सा हेडिंग्स तैयार करो, ठीक है। अट्रैक्टिव हेडिंग्स लगाओ कि लोग एक बार पढ़े तो उनको लगे कि हाँ भाई इस वीडियो को खोलना ही है, ओपन करके देखना ही है, ऐसा वीडियो, ऐसा हेडिंग्स कर लो। अब आता है ये हेडिंग्स जो होता है ना, इसका एक ट्रिक बता रहा हूँ कि हेडिंग्स क्या करना है, जो भी हेडिंग्स आप डाल रहे हैं ना उसको same to same as it is पूरा का पूरा हेडिंग्स को कॉपी करके आप डिस्क्रिप्शन के में बॉक्स में पेस्ट कर दो। ये एक ट्रिक है एसईओ के लिए, बहुत बढ़िया ट्रिक है, मैंने खुद इसको अपनाया है और ये वाकई काम करती है। तो मैंने क्या किया, हेडिंग्स को पेस्ट कर दिया इधर। अब बात आती है डिस्क्रिप्शन। ये जो आप डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन जो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन दोगे तो आप बेशक एक लाइन में ही डिस्क्रिप्शन दें, दो लाइन में ही डिस्क्रिप्शन दें, लेकिन बिल्कुल सटीक डिस्क्रिप्शन दें जो गूगल को, यूट्यूब को समझ में आ सके, समझ रहे हैं। ऐसा नहीं कि वीडियो कुछ है, डिस्क्रिप्शन कुछ दे दिया तो मतलब यूट्यूब कंफ्यूज हो जाता है, और यूट्यूब कंफ्यूज हो गया इसका मतलब ये समझ लीजिए कि आपका जो है रैंक डाउन हो जाएगा, जो भी रैंक उठने वाला होगा वो डाउन हो जाएगा। बेशक आपने वीडियो बिल्कुल क्वालिटी से भरा बनाया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। अब बात करते हैं हैशटैग्स की। ये जो हैशटैग्स हैं, ये हैशटैग्स भी आ, बहुत सारे क्रिएटर्स ऐसे हैं जो काफ़ी डाल देते हैं, दस बीस पंद्रह कुछ भी डाल देते हैं। कोई फ़ायदा नहीं इतना डालने का, क्योंकि यूट्यूब जो है शुरू के तीन हैशटैग्स को ही उठाता है, बाकी के हैशटैग्स को वो छोड़ देता है। तो इतने सारे हैश हैशटैग्स डाल के कोई फ़ायदा नहीं है, वो लैप्स हो जाता है। तो मैं रिकमेंडेशन यही करूँगा कि तीन या चार हैशटैग्स काफ़ी है। उसके नीचे आप क्या करेंगे, जो एफिलिएट लिंक्स होता है वो डाल दीजिए, क्योंकि आ, हमारा जो इनकम सोर्स है वो एक एफिलिएट भी होता है। उसके नीचे आप क्या करिए कि आपका जो प्रीवियस वीडियोस है उनके लिंक्स डाल दीजिए।
है ना। और यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं, ये जो आप इमोजीज देख रहे हैं, ठीक है, ये जो इमोजी है हैप्पी इमोजी है और यहाँ नंबर वन रैंक दिया हुआ है। ये एक क्या बोलते हैं, जो ग्रामर ग्रामर टेस्टिंग का एक सॉफ्टवेयर आता है, वो हमने इसको एक्टिवेट किया है। वो अगर आप कर लेंगे तो आप मतलब इंग्लिश लिख रहे हैं तो ग्रामर ख़राब हो रहा है तो वो आपको एनालाइज करेगा। अब बात आती है थंबनेल की। थंबनेल भी बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है वीडियो को वायरल कराने में, क्योंकि थंबनेल आपका अट्रैक्टिव होना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है, वीडियो में क्या है, उन सब से रिलेटेड होना चाहिए आपका थंबनेल, समझ रहे हैं। तो थंबनेल ऊपर से एचडी होना चाहिए, क्योंकि थंबनेल देख के थंबनेल को भी एनालाइज किया जाता है और थंबनेल से भी वीडियो को वायरल किया जाता है, वीडियो के लेवल को अप किया जाता है। तो इस तरह के एच डी थंबनेल को कैसे बनाना है, इसके लिए अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ऐसा वेबसाइट के बारे में एक ट्यूटोरियल बना के दूंगा और स्टेप बाय स्टेप मैं इस तरह के एच डी बैनर्स बना के, थंबनेल बना के दिखाऊंगा, ठीक है, बिना वाटर मार्क के और पीएनजी में फुल एच डी क्वालिटी में मैं दिखाऊंगा बना के, और कहीं भी आपको वाटर मार्क नहीं आने वाला है, ठीक है। तो आप कमेंट बॉक्स में कीजिएगा, मैं आपको जो है इसके ऊपर भी एक अच्छा सा वीडियो बना के दे दूँगा। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो वीडियोस का अपलोडिंग के टाइम में जो बेसिक सेटिंग्स होती है उनको भी थोड़ा सा हमें ध्यान रख के सेटिंग्स करनी होती है, क्योंकि थोड़ी सी भी मान लीजिए सेटिंग्स हमने उल्टी पुल्टी कर दी तो मतलब क्या होगा कि कुछ परेशानियां आ सकती है। जैसे कि इतनी सारी सेटिंग्स होते हैं, है ना, डिस्क्रिप्शंस के अलावा बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं, तो वो सेटिंग्स को भी आप बहुत ही ध्यान से करें, ठीक है। अगर नहीं आता है तो आप एक बार यूट्यूब देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये no it's not made for kids, अगर आपने यहाँ पे येस कर दिया तो क्या होगा कि आपका कमेंट सेक्शन बंद हो जाएगा। कमेंट सेक्शन डिसेबल हो जाने के मतलब से क्या होगा कि फिर ये आ, आपका रैंकिंग डाउन हो जाएगा, समझ रहे हैं। और थोड़ा सा और अगर हम नीचे आते हैं तो नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा है कि वीडियो का लैंग्वेज क्या है वो आप डाल दें, है ना, और डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज क्या है वो डाल दें, क्योंकि अगर ये सब डालते हैं तो मच बेटर। आप लोकेशन डाल सकते हैं और कैटेगरी, कैटेगरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हाउ टू से रिलेटेड कैटेगरी है तो how to डाले, टेक से रिलेटेड कैटेगरी है टेक डाले, एजुकेशन है एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आप थोड़ा सा ध्यान से डालें और इतना सब करने के बाद अगर आपने हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि अगर आपने ये सभी चीज़ें, इस सभी वर्क आपने स्टेप बाय स्टेप सिस्टमेटिकली अगर आपने आ, कर दिया तो आपका वीडियो को वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता है। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका वीडियो वायरल होगा ही होगा।
तो ये बात तो होगी कि वीडियो को किस तरह से हम लोग एडिट करेंगे, किस तरह से डिस्क्रिप्शन डालेंगे, है ना, और वायरल होने के लिए किस तरह से रेडी करेंगे। अब मेन पॉइंट वाली बात आती है कि जिस वीडियो के मैं बारे में बात कर रहा हूँ वो वाकई वायरल हुआ है या नहीं। ये टैग्स को हम चेक करेंगे कि वो वाकई वायरल किया है या नहीं, इसको सर्च करने से हमारा वीडियो सर्च होता है या नहीं। तो चलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से इस वाले टैग को क्या करेंगे, कॉपी कर लेते हैं। तो हमने इसको कर लिया कॉपी और एक नया फ्रेश यूट्यूब का पेज खोलते हैं। ठीक है, ये मैंने एक नया फ्रेश यूट्यूब का पेज खोला और यहाँ पे क्या करते हैं, हम टैग को पेस्ट करके, ठीक है, और सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो आपको फर्स्ट किसी आ, हाँ ये फर्स्ट किसी और का वीडियो दिखा रहा है और सेकंड में भी किसी और का है, और यहाँ तक ये देख सकते हैं वेरी गुड। थर्ड नंबर पे ये हमारा वीडियो आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, पहले ये नहीं दिखता था। ठीक है, तो ये थर्ड नंबर पे दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, दूसरा वाला टैग ले लेते हैं ना। ये दूसरा जो टैग जिस पे रैंकिंग आ रही है, हम दूसरा टैग को यहाँ पे टाइप करके देखते हैं। तो हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं यूट्यूब वीडियो, है ना, यूट्यूब वीडियो की रैंकिंग कैसे चेक करें। ठीक है, मैं ये टाइप करता हूँ इसको, आ, ये मैंने टाइप कर लिया और थोड़ा सा हाँ ये हटा देता हूँ। अब इसको सर्च करते हैं। अब इसमें भी देखते हैं, ये फर्स्ट नंबर पे तो ऐड आ रहा है, इसको काउंट में नहीं लेंगे। ये सेकंड नंबर, ये फर्स्ट नंबर ये हो गया, ठीक है, वीडियो का पहला नंबर ये हो गया, दूसरा, और ये देख सकते हैं थर्ड नंबर, ये हमारा ये वीडियो भी तीसरे नंबर पे रैंक कर रहा है। तो वेरी गुड रैंकिंग आ रही है और I hope कि ये टॉप लेवल में पहुंच जाए। पॉइंट वाली बात ये है कि मैं भी आप लोगों की तरह बिगिनर ही हूँ और मैं भी आप लोगों की तरह ही काफ़ी मतलब रिसर्च वगैरह यूट्यूब में कैसे हमारा वीडियो रैंक करें, इन सब पे मैं भी काफ़ी रिसर्च करते करते आके फाइनली मैंने ये कर लिया
और अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया हूँ। I hope आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और आप भी इसी चीज़ को अमल कीजिए अपने वीडियो में और हंड्रेड परसेंट आपका वीडियो भी वायरल होगा ही होगा।
तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और हाँ, एक बार और आपको रिमाइंड करा देता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए इसी तरह के यूट्यूब से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियोस लाता रहता हूँ बहुत मेहनत के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।